इस ताकतवर पेय को पीने से आपके शरीर की कमजोरी, आलस्य, सुस्ती, शुक्राणुओं की कमी, वीर्य की कमजोरी, दांत गिरना, कामेंद्रिय का ढीलापन, कब्ज, नींद न आना, सिर दर्द, टेस्टोस्टेरोन की कमी, चेहरे पर झाइयाँ व फुंसियाँ और खाया पिया ना लगने की जैसी सभी समस्याओं को नष्ट कर शरीर को ताकतवर व वीर्यवान बनाएगा। एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल BABA AYURVEDA में, जिसमें आपको आयुर्वेद से संबंधित जानकारियां बतलाई जाती है। मैं क्या करूं, बेरो है तो बतानी पड़ेगी। आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, खास करके उन भाइयों के लिए जो तगड़ा शरीर बनाने की चाहत रखते हैं और ताकत पाने के चक्कर में एलोपैथी की दवाएं और विदेशी प्रोटीन पाउडर के डब्बे पर डब्बे खाए जा रहे हैं, जिन डब्बा तक नस भीतर तक बाहर दिखने लग जावे। विदेशी प्रोटीन पाउडर कहाँ तक ठीक है, यह एक चर्चा का और शोध का विषय है, जिस पर जल्दी वीडियो आएगी। आज हम जानेंगे एक ऐसे नुस्खे के बारे में जिससे आप अपने शरीर को स्वस्थ, तगड़ा व वीर्यवान बना सकते हैं। बनु समझ लो नुस्खो इतना तगड़ो है कि दे न पाड़ देवेगो, अर्थात शरीर को बहुत ज़्यादा बलशाली बना देगा अगर आप वर्कआउट अच्छे से करते हैं। नुस्खा तैयार करने के लिए सबसे पहले अपने शरीर अनुसार बादाम, काजू व पिस्ता ले ले और तीनों को अच्छे से धो करके रात को पानी में भिगो दे, जिससे इनकी प्रकृति ठंडी हो जाए। सुबह फिर इनसे छिलका उतार कर मिक्सी, खरल और सबसे अच्छा कुंडी सोटा से रगड़ाई करके। जिनके पास कुंडी सोटा नहीं है वे नेट पर सर्च करें, इंडिया मार्ट पर भी आपको कुंडी सोटा मिल जाएगा। और सबसे सरल है कि आप अपने आसपास के प्रजापतियों से संपर्क करें, जिन्हें घड़ा बनाने वाले कुम्हार भी कहते हैं। कुंडी सोटा में बादाम, काजू और पिस्ता की रगड़ाई करने के बाद सूती कपड़े से इन्हें कपड़ छान कर ले। यहाँ पर आपकी मर्जी है कि आप कपड़ छान करना चाहते हैं या नहीं, वंदा ज़्यादा ज़रूरी ना है यो कपड़ छान छोड़ सको। इसके बाद एक व्यक्ति के हिसाब से 10 ग्राम धुली हुई भांग, मतलब जिस भांग को 7 बार पानी में धोया हो, 3 से 5 इलायची, 3 से 5 लौंग, 5 ग्राम सौंफ और 3 से 5 काली मिर्च डालकर अच्छे से रगड़ाई करें। रगड़ाई के बाद इन्हें छान कर इनका रस बादाम, काजू व पिस्ता में मिला लें और 2 से 4 गुना उबालकर ठंडा किया हुआ मिश्री युक्त दूध डाल ले। जैसे बादाम, काजू, पिस्ता, भांग, इलायची, काली मिर्च, लौंग, सौंफ का रस 100 एम एल है तो आप 200 एम एल से 400 एम एल तक उसमें दूध मिलाकर पिए। इस ताकतवर पेय को आप मेहनत करने के बाद आधे से 1 घंटे के बीच पिए और फिर 2 घंटे तक कुछ ना खाए पिए।
इस ताकतवर पेय को पीने से आपके शरीर की कमजोरी, आलस्य, सुस्ती, शुक्रवाणुओं की कमी, वीर्य की कमजोरी, दांत गिरना, कामेंद्रिय का ढीलापन, कब्ज, नींद न आना, सिर दर्द, टेस्टोस्टेरोन की कमी, चेहरे पर झाइयाँ व फुंसियाँ और खाया पिया ना लगने की जैसी सभी समस्याओं को नष्ट कर शरीर को ताकतवर व वीर्यवान बनाएगा। यह सभी जानकारी अपने लगभग पंद्रह महीने के अनुभव से आपको बता रहा हूँ। जब मैं कह रहा हूँ ना अगदे ही पाट देवेगो। दोस्तों, इस पेय में भांग डालने की एक वजह है, क्योंकि जब हम प्रोटीन की मात्रा जड़ी बूटियों में देखते हैं तो सबसे ज़्यादा प्रोटीन की मात्रा आपकी मूंगफली व मूंग से भी ज़्यादा भांग में पाई जाती है और ओमेगा थ्री भी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। इसी के साथ लगभग चार सौ से अधिक गुणों का वर्णन आयुर्वेद में भी देखने को मिलता है। तो मेरी महान आत्माओं, वीडियो की जानकारी कैसी लगी और क्या वीडियो बनाने का तरीका ठीक है, इस पर कमेंट जरूर करना। बाकी वीडियो को लाइक व शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि प्रोटीन की चर्चा पर आने वाली वीडियो और अन्य जानकारी की वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए। और मेरे यारों, स्वस्थ रहो, जब हम रोज ले सकोगा मौज।